खुद को किन्नर बुलाने पर भड़की Bobby darling. Bobby darling जो फिल्म इंडस्ट्री की पहली ट्रांस वुमेन है, उन्होंने अब एक बड़े मीडिया हाउस पर मानहानि का केस किया है। क्या है पूरा मामला, चलिए जानते हैं। Bobby darling जो फिल्म इंडस्ट्री में रहते हुए 50 से ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुकी है, कई सारी रियलिटी शोज का भी वो हिस्सा है। Bobby darling का नाम Limca book of world record में भी दर्ज है सबसे ज़्यादा एलजीबीटी कैरेक्टर्स प्ले करने के लिए। और अब Bobby darling को एक और बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल रही है। आप पार्टी ने Bobby darling को ये अपॉर्चुनिटी दी है, उन्हें ट्रांसजेंडर विंग का हेड बनाया गया है। तो जैसे ही ये न्यूज़ ब्रेक हुई तो एक बड़े मीडिया हाउस ने Bobby darling को लेकर एक आर्टिकल छापा और इस आर्टिकल में Bobby darling के नाम के आगे किन्नर लिखा और आर्टिकल में जहां-जहां भी Bobby darling का जिक्र हुआ वहां पर उन्हें Bobby darling कहने के बजाय किन्नर बॉबी कहकर बुलाया। बस इसी बात से Bobby darling को गहरी ठेस पहुंची है। Bobby darling का कहना है कि वो किन्नर नहीं है, वो एक ट्रांस वुमन है। ट्रांस वुमन बनने के लिए ना सिर्फ उन्होंने एक दर्द भरा ऑपरेशन करवाया, बल्कि उन्होंने लाखों रुपए इस ऑपरेशन के लिए पे किए हैं। उनके पास फीमेल होने का सर्टिफिकेट भी है और वो रहती भी औरतों की तरह ही है। वो एक ट्रांस वुमन है और चाहती है कि सोसाइटी में उन्हें ट्रांस वुमन का ही दर्जा दिया जाए, उन्हें किन्नर कहकर नहीं बुलाया जाए। Bobby darling ने मानहानि का दावा किया है इस मीडिया हाउस के खिलाफ और कहा है कि ये मीडिया हाउस Bobby darling से पब्लिकली माफी मांगे, नहीं तो एक करोड़ रुपए का मुआवजा मांगा है। Bobby darling का कहना है कि उन्हें किन्नर कहकर ना सिर्फ उनकी रेपुटेशन को डैमेज किया गया है, बल्कि जो करियर अपॉर्चुनिटीज है उन्हें भी डैमेज करने की कोशिश की है। सेक्स चेंज ऑपरेशन, औरतों की तरह रहना और ट्रांस वुमेन होने के बावजूद जब Bobby darling को किन्नर कहा गया तो उन्हें अपमानित महसूस हुआ। यही कारण है कि अब Bobby darling ने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है इस मीडिया हाउस के खिलाफ। देश में थर्ड जेंडर को लेकर ऑलरेडी हमारी पब्लिक जो है काफ़ी सेंसिटिव है और ऐसे में Bobby darling जैसे लोग हैं वो थर्ड जेंडर को रिप्रेजेंट करते हैं और उनको सोसाइटी में एक अच्छी जगह दिला रहे हैं।